Hey guys, welcome all of you in this video. आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो इलेक्ट्रिसिटी का लेक्चर नंबर थ्री होगा ऑफ क्लास टेंथ। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अभी तक जो हम लोगों ने देखा, अभी तक हम लोगों ने देखा कि चार्जेस के बारे में देखा जो कि कंस्टिट्यूट करते हैं इलेक्ट्रिक करंट को, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करते हैं। रेजिस्टेंस उसकी एक प्रॉपर्टी है जिसमें कि करंट को वो रोकता है। रेजिस्टिविटी एक प्रॉपर्टी है जिसमें मटेरियल की प्रॉपर्टी शो करता है। तो ऐसे बहुत सारे टर्म्स को हमने देखा। इस टॉपिक में हम जो देखने वाले हैं वो है इलेक्ट्रिक सर्किट। अभी तक जितनी भी चीज़ें हमने देखी, charges, electrons, resistance, resistivity, electric current, positive charge, negative charge, ये सब कहाँ देखने को मिलता है? तो हम देखते हैं कि ये जो इलेक्ट्रिक सर्किट है, इसी सर्किट में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं। A closed path in which the electric current can flow is called an electric circuit. A closed path, ठीक है, जैसे कि मैं कहूं ये एक बॉक्स है, ठीक है, ये क्लोज्ड है, ये from all directions it is closed. तो a closed path in which electric current can flow is called an electric circuit. It is divided into two types. First one is open circuit, second one is closed circuit. Open circuit जैसे कि ओपन सर्किट ये हुआ, ठीक है, अगर मैं यहां से कोई चीज फ्लो कर रही है तो वो यहां तक आएगी लेकिन यहां तक नहीं पहुंचेगी, यहां तक नहीं पहुंचेगी। तो this is open circuit, और कह सकते हैं हम लोग ब्रेक सर्किट, ब्रेक सर्किट। और वहीं पे अगर मैं क्लोज सर्किट की बात करता हूं तो क्लोज सर्किट ऐसा, ठीक है, ये पूरा क्लोज होगा, ठीक है, ये पूरा क्लोज करेंगे हम, ठीक है। तो ये क्लोज सर्किट जिसमें से करंट यहां से स्टार्ट करता है फ्लो करना, ठीक है, यहां से स्टार्ट करेगा फ्लो करना और यहां तक पहुंचेगा, पूरा इस सर्किट में पूरा ही वो पहुंचेगा, ठीक है, पूरा ही इसमें ट्रैवल करेगा वो, इस सर्किट में पूरा ही वो ट्रैवल करेगा, यहां से स्टार्ट करेगा और यहां से फ्लो करेगा, ठीक है। हम्म, चलिए अब देखते हैं आगे कि ओपन सर्किट क्लोज सर्किट आप लोगों ने देख लिया, जिसमें कि क्लोज सर्किट एक ऐसा सर्किट है जिसमें से करंट फ्लो करने के लिए कोई भी ब्रेकेज नहीं आता, ठीक है। लेकिन ओपन सर्किट में क्या होता है, ओपन सर्किट में उसको पूरा पाथ नहीं कंप्लीट मिलता, इससे कि वो एक जगह से स्टार्ट होता है दूसरी जगह पर जाकर रुक जाता है, ठीक है। ये कुछ इलेक्ट्रिक सर्किट के सिंबल्स हैं जो कि हम देखते हैं आज।
ठीक है, तो पहला है इलेक्ट्रिक सेल। ठीक है, पहला है इलेक्ट्रिक सेल, जिसे हम इस तरह से नोट करते हैं। ये पॉजिटिव चार्जेस लॉन्ग रॉड और small rods negative charges, positive और negative. Combination of cell, positive negative, फिर कॉम्बिनेशन नेगेटिव का पॉजिटिव से, फिर नेगेटिव, फिर नेगेटिव का पॉजिटिव से, फिर नेगेटिव। ठीक है, इस तरह से कॉम्बिनेशन ऑफ सेल चलता है। This is a plug key और ये ओपन सर्किट है, ये ऐसे ऐसे ओपन सर्किट है। और यहाँ पे मैं अगर एक डॉट डाल दूं तो मतलब ये क्लोज हो गया। ठीक है, जॉइंट वायर, जैसे कि अगर मैं ऐसे करूं, एक वायर है, ठीक है, एक वायर है जिसमें कि मैंने ऐसे शो किया है, ठीक है, ठीक है, जैसे कि मैंने कहा कि ये एक वायर है, ठीक है, ये एक वायर है और इसमें से एक वायर जाता है ऐसे करके। ये मतलब हुआ कि वायर ने इसके ऊपर जंप किया है, ठीक है, इसका कोई जॉइंट नहीं है, इसके ऊपर वायर जंप करके गया है। लेकिन मैं अगर ऐसे बनाता हूँ, यहाँ पे एक ऐसे करता हूँ, this means this two wires has been jointed. ठीक है, ये इलेक्ट्रिक बल्ब का है, ये रजिस्टर का है, ये वेरिएबल मतलब रियोस्टेट का है, एमीटर का ए से, वोल्ट मीटर का वी से। तो ये कुछ आपके इलेक्ट्रिक सर्किट के सिंबल्स हैं, इसको आप याद रखिएगा। ठीक है, अब आता है एमीटर। जैसे कि मैंने आप लोगों को शुरुआत में ही बताया है कि what is ammeter. Ammeter is a device which is used to calculate the amount of current flowing through a circuit. Calculate the amount of current flowing through a circuit. It is always connected in series. ये ध्यान रखिएगा, इसके बारे में मैं, मैं आपके सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशंस ऑफ वायर्स के बारे में बात करूंगा, उसमें बात करूंगा मैं इसके बारे में, तो इसको ध्यान रखिएगा। एमीटर हमेशा सीरीज में कनेक्ट किया जाता है। Positive side of the ammeter must be connected nearest to the positive terminal, ठीक है, and vice versa. Positive positive से कनेक्ट किया जाएगा, ये देखिए, और नेगेटिव नेगेटिव टर्मिनल से, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा इस बारे में कि एमीटर हमेशा सीरीज में कनेक्ट किया जाता है, ठीक है, और positive side of the ammeter must be connected nearest to the positive terminal of the battery और electric cell and vice versa, ठीक है, वाइस वर्सा मतलब उसका जस्ट उल्टा, ये याद रखिएगा। अब आता है वोल्ट मीटर के बारे में। तो वोल्ट मीटर हमेशा पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, एमीटर सीरीज में और वोल्ट मीटर पैरेलल में to the circuit. The positive side of the voltmeter is connected to the positive terminal of the cell. ध्यान रखिएगा, देखिए पॉजिटिव से पॉजिटिव कनेक्टेड है, नेगेटिव से नेगेटिव की तरफ कनेक्टेड है, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज़ को। वो वायर से ज्वाइंट है, पॉजिटिव सर्किट से जो जा जुड़ा होता है वो, ठीक है।
एमीटर आपका किससे जुड़ा होता है? सीरीज में, ठीक है, और आपका वोल्ट मीटर पैरेलल में, ठीक है। चलिए अब आते हैं इस बारे में कि जैसे कि हमने देखा कि हमने ये सब देख लिया कि इलेक्ट्रिक सर्किट कैसा होता है। इलेक्ट्रिक सर्किट दो तरह के होते हैं, ओपन होता है, क्लोज होता है, ठीक है। कुछ इलेक्ट्रिक सर्किट के सिंबल्स भी देखे हमने। आ, हमने ये भी देखा कि एमीटर कैसे जुड़ता है और वोल्ट मीटर में कैसे जुड़ता है। अब हम आते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस में। तो there are two types of combination. First one is series combination and second one is parallel combination, ठीक है, पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो चलिए इसके बारे में हम देखते हैं बारी बारी करके। सबसे पहले हम देखेंगे रेजिस्टेंस इन सीरीज, ठीक है, रेजिस्टेंस इन सीरीज के बारे में देखेंगे। When two resistors are connected end to end, consequently they are said to be connected in series, ठीक है। जैसे कि मैंने कहा कि मैं एक बल्ब लेता हूं, ठीक है, इसको जोड़ दिया वायर से। अब इसी वायर से दूसरा बल्ब भी मैं जोड़ देता हूं, इसी वायर से नेक्स्ट टू नेक्स्ट तीसरा बल्ब भी जोड़ देता हूं, ठीक है। ये हुआ रजिस्टर इन सीरीज, ठीक है, वन टू थ्री, ठीक है, ये रजिस्टर इन सीरीज हुआ। When two resistors are connected end to end, end to end का मतलब, ठीक है, ये बल्ब था, पहले एंड से ये जुड़ा हुआ है, दूसरे एंड से दूसरा बल्ब, ऐसे ये इस, ये वायर इसके एंड से जुड़ा हुआ है, ये वायर इसके एंड से, अब इस एंड से दूसरा वायर जुड़ा है जो कि इस दोनों के एंड से जुड़ा हुआ है, तो एंड टू एंड जॉइंट है, तो उसे कहते हैं consequently in series. When a number of resistors connected in series are joined to the terminal of battery, then each resistance has a different potential difference across its ends, which depends on the value of resistance, but the total potential difference across all the ends of the resistors a series are equal. ठीक है, इसके बारे में सब कुछ बताऊं क्या होता है, पहले देख लीजिए। When a number of resistors are connected in series, then the same current flows through each resistance. यहाँ पे ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, सेम करंट, सेम करंट, ठीक है। सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट सेम होता है, ठीक है, सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट सेम होता है लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस चेंज होता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। When a number of resistors are connected in series, then the same current flows through each resistance, ठीक है। अब देखते हैं आगे।
ठीक है, यहाँ पे when two or more resistors are connected between the same points, they are said to be connected in parallel. Like ये मेरे पास कुछ रेजिस्टर्स हैं, मैंने इसको ऐसे जोड़ा, इसको कहता हूं R1, इसको कहा R2, इसको कह दिया मैंने R3। ये मेरी बैटरी। अब देखिए सेम पॉइंट से इसी वायर से तीनों रजिस्टर जुड़े हुए हैं, ठीक है, इसी वायर से तीनों रजिस्टर जुड़े हुए हैं, उसका सेकंड एंड तीनों वायर जो हैं एक ही वायर से जुड़े हुए हैं। तो ये होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है। इसमें क्या होगा, करंट सेम होगा, यहाँ से करंट गया इसमें गया, यहाँ से करंट गया इसमें गया, यहाँ से करंट गया इसमें गया, ठीक है। इसमें करंट डिफरेंट होगा, सॉरी इसमें करंट डिफरेंस होगा। यहाँ पे पहले आई था, I one गया, इसमें आई टू था, आई टू गया, इसमें I three गया, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा, V V V, potential difference same होगा। When the number of resistors are connected in parallel, then the potential difference across each resistor is same, which is equal to the voltage of battery applied. मतलब तीनों रजिस्टर को सेम वोल्टेज मिलेगा, तीनों रजिस्टर को सेम वोल्टेज मिलेगा। Different amount of current flows through each resistor, but the current flowing through each parallel resistor taken together is equal to the current flowing in the circuit as whole. Thus, when a number of resistors are connected in parallel, then sum of current flowing through all the resistors is equal to total current flowing in the circuit. ठीक है, जैसे कि कहने का मतलब है कि अगर ये सर्किट था, ठीक है, ये सर्किट था आपके पास, तो उसमें क्या हुआ, जितना करंट जाएगा इस सर्किट में, यही सर्किट था ना, R one, R two, R three, तो जितना सर्किट इसमें पूरे में फ्लो किया है, इसमें, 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 I one, I two, I three, उतना ही पूरा इसमें आएगा, I one, I two, I three, मतलब जितना जाएगा करंट उतना ही बाहर भी आएगा। ठीक है, यहाँ कुछ डिफरेंसेस हैं, वो भी चलिए देख लेते हैं। Equivalent resistance more than a highest resistor, less than और equal to the lowest resistor. Amount of current, ठीक है, current is less as resistance is more, current is more as resistance is more. Switching on and off, if one is, uh, appliances is switched off, other also not work. ठीक है, अगर एक अप्लायंस ऑफ है तो दूसरा भी ऑफ रहेगा। If one is appliance is switched off, other works independently. अगर एक ऑफ है तो दूसरा काम कर सकता है, इससे कोई इफेक्ट नहीं होगा। ये हम लोग के घर में यूज़ किया जाता है, पैरेलल कॉम्बिनेशन हमारे घर में यूज़ किया जाता है। Appliance failure, if one appliance stop working तो कोई भी अप्लायंस काम नहीं करेगा, लेकिन इसमें पैरेलल में ऐसा नहीं है।
Potential difference, each appliance receives maximum potential difference, ठीक है, and potential difference so divided, so each appliances receive, each appliances receives less potential difference, ठीक है। ये कुछ सीरीज और पैरेलल के डिफरेंसेस हैं, ठीक है, याद रखिएगा इसको। जहां पे हम देखते हैं कुछ ऐसी चीजें हैं जो सीरीज और कॉम्बिनेशन को लेकर देखेंगे हम, ठीक है। चलिए, जैसे कि मैंने बात की पहले सीरीज के बारे में, ठीक है, ये आपका एक पैरेलल कॉम्बिनेशन है, ये आपका एक पैरेलल कॉम्बिनेशन है। सीरीज में अगर बात करता हूं मैं तो पहला रजिस्टर ये, दूसरा रजिस्टर ये, तीसरा रजिस्टर ये, ये एक बैटरी से जुड़े हुए हैं, ये प्लस चार्ज, ये माइनस चार्ज। इसको कहता हूँ आर वन, इसको कहता हूँ are to, इसको कहता हूँ मैं आर थ्री, ठीक है। अब मैंने कहा कि ये तीन रेजिस्टेंस है, आपको पता है सीरीज में करंट सेम रहेगा, मतलब यहाँ भी आई जाएगा, यहाँ भी आई जाएगा, यहाँ भी आई जाएगा, ठीक है। लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस जो होगा वो डिफरेंट होगा, मतलब यहाँ पे we one, यहाँ पे we to, यहाँ पे we three, ठीक है। अब अगर ओम्स लॉ देखोगे तो ओम्स लॉ का फॉर्मूला क्या है, V is equals to I R, V is equals to I R. अब अगर यहाँ पे देखोगे तो we one क्या हो जाएगा, I one are one, ठीक है, I R one, V one क्या हो जाएगा, I R one, V two क्या हो जाएगा, I R two, V three इसी तरह क्या हो जाएगा, I R three. अब अगर आई को देखोगे यहाँ पे, इसमें अगर आई को देखते हो तो आई क्या हो जाएगा, V one by R one, दूसरा आई क्या हो जाएगा, V two by R two, ठीक है। ये इसके सीरीज के लिए है। तो सीरीज में आप जो फॉर्मूला यूज करेंगे, सीरीज में जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है, सीरीज में हम जो फॉर्मूला यूज करेंगे वो होगा R one is equals to, resistance के लिए R one is equals to R one, R equivalent बोल सकते हैं इसको, टोटल रेजिस्टेंस को एक साथ ऐड करना, R one plus R two plus R three, R one plus R two plus R three resistance के लिए। अब वही बात मैं अगर पैरेलल में यूज करता हूँ, वही बात मैं अगर पैरेलल में यूज करता हूँ तो पैरेलल में आर इक्विवेलेंट जो होगा, ठीक है, आर इक्विवेलेंट जो होगा वन बाई आर इक्विवेलेंट, वो होगा one by R one plus one by R two plus one by R थ्री, ठीक है। ये पैरेलल कॉम्बिनेशन का होगा, ये पैरेलल कॉम्बिनेशन का, ये सीरीज कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस निकालने के लिए, ये रेजिस्टेंस निकालने के लिए R one plus R two plus R three और पैरेलल कॉम्बिनेशन में निकालने के लिए one by R equivalent equals to one by R one plus one by R two plus one by R three, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं ये फिगर कुछ ऐसा बनाया गया है जिसमें कि आपको ये दिखाया गया है कि ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है आर वन, are to और आर थ्री, ठीक है। आई आता है, तीन पार्ट में डिवाइड होता है, I one, ठीक है, आई टू और I three, ठीक है। यहाँ से निकलता है I one, I to और I three. आई गया और आई निकला। यही बताना जितना करंट जाएगा उतना ही करंट वापस भी आएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए I one equals to V by R one पहले के लिए, I two equals to V by R two दूसरे के लिए, I three equals to V by R three तीसरे के लिए। तो करंट क्या होगा यहाँ, पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, V one is V equals to V two, V one plus V two, V one equals to V two equals to V three, ठीक है। यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस कैसा होगा, सॉरी एक्सक्यूज मी, यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस सबके सेम होंगे, पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल डिफरेंस सबके सेम होंगे। करंट कैसा होगा, तीनों को जोड़ के, यहाँ से जो करंट निकला, यहाँ से जो करंट निकला, यहाँ से जो करंट निकला, तीनों को जोड़ के ही तो आई बना है। आई यहीं से डिवाइड हुआ है और एक दो तीन पार्ट में गया है, तो आई को equals to I one plus I two plus I three लिख सकते हैं ना। ये चीज़ है पैरेलल कॉम्बिनेशन में। तो जैसे कि मैंने बताया, सीरीज एक ऐसा कॉम्बिनेशन है जिसमें कि अगर एक स्विच ऑफ हो जाए, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, अगर मैं यहाँ से वायर को काट दूँ, ठीक है, अगर मैं यहाँ से वायर को कट कर दूँ तो इसमें भी करंट नहीं जाएगा, इसमें भी करंट नहीं जाएगा, इसमें भी करंट नहीं जाएगा। लेकिन अगर मैं पैरेलल में ये वायर, ये वायर, अगर मैं यहाँ से करंट को कट कर दूँ तो करंट यहाँ से तो फ्लो कर सकता है ना। करंट क्या, करंट यहाँ से तो फ्लो कर सकता है, यहाँ से अगर कट कर दिया मैंने तो, ठीक है। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में अगर एक सिस्टम खराब होता है तो दूसरा काम कर सकता है, लेकिन सीरीज कॉम्बिनेशन में ऐसा नहीं है, ठीक है। होप सो ये कुछ ऐसा सर्किट है। देखिए ये सीरीज कॉम्बिनेशन है, हम कैसे जोड़ते हैं वो देख लीजिए। सीरीज कॉम्बिनेशन ये रहा, ठीक है, जिसमें दोनों सर्किट एक साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है, और ये आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन। जैसे कि मैंने बात कही थी अभी आपको एमीटर के बारे में कि अगर सीरीज ऐसे है, ठीक है, तो उस केस में एमीटर को हम ऐसे जोड़ते हैं सीरीज में ही, यहाँ प्लस यहाँ माइनस, और वायर को कंप्लीट कर देंगे, क्लोज कर देंगे, ठीक है। एमीटर हमेशा कि ये बताता है एमीटर कि यहाँ से जो करंट निकला है वो कितना निकला है, यहाँ से जो करंट निकला है कितना निकला है। मान के चलिए वन एम्पियर करंट निकला, वन एम्पियर करंट मेजर किया एमीटर ने, ठीक है, यहाँ से करंट वन एम्पियर ही जाएगा। तो अगर दोबारा फिर से वन एम्पियर आता है, इसका मतलब जितना करंट गया उतना आया, ठीक है, इसलिए एमीटर को हम सीरीज में जोड़ते हैं। लेकिन अगर मैं पैरेलल कॉम्बिनेशन की बात करता हूं, ठीक है, वन सेकेंड, हाँ, पैरेलल कॉम्बिनेशन की बात करता हूं तो पोटेंशियल वोल्टेज वोल्ट मीटर क्या करता है, पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है, पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है। तो पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए हमने पढ़ा है across two wires, ends of two wire. तो इसका एक एंड ये रहा, एक एंड ये रहा, और यहाँ पे हम वोल्ट मीटर ज्वाइन कर देंगे, जिससे हमें मालूम चलेगा कि इस रेजिस्टेंस में कितना पोटेंशियल डिफरेंस है। उसी तरह यहाँ पे भी इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस हम वोल्टेज या वोल्ट मीटर चेक कर सकते हैं by instrument called volt meter. तो हम इसको पैरेलल में देखिए आप, ये यहाँ पे करंट जाएगा, फिर यहाँ से भी करंट जाएगा, ठीक है, और यहाँ से वापस चला आएगा, यहाँ से ही वापस चला आएगा। तो इससे ये मालूम चलता है कि पोटेंशियल डिफरेंस को चेक करने के लिए वोल्ट मीटर को हम हमेशा पैरेलल में यूज करेंगे, ठीक है। I hope so you like this video, और अगर कुछ डाउट होता है तो प्लीज़ कमेंट, और स्टडी करते रहिए। Be at home, stay safe. Thank you so much.